Friend, welcome to my channel. आज देखिए फ्रेंड्स, मैं आप लोग के लिए बहुत ही खूबसूरत वूलेन ब्लाउज़ का design लेकर आई हूँ। ये फ्रेंड्स, मैंने जो हमारे ऊन छोटे छोटे बच जाते हैं उनका मैं आप लोग को ब्लाउज़ बनाना बताऊंगी, बहुत ही खूबसूरत। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने मल्टी कलर लिया हुआ है। आपके पास जितने भी ऊल थोड़े थोड़े बच जाते हैं तो आप ज़रूर ऐसी design बना लें। तो इसके लिए फ्रेंड्स देखिए, मैंने यहाँ पे तीन से चार कलर लिए हुए हैं। वाइट है, रेड है, ब्लैक है, येलो है, पिंक है और भी सारे कलर मैं ऊपर इसमें ज्वाइन करूँगी। तो फ्रेंड्स आप लोग ज़रूर ऐसे बनाएं और आप लोग अपना प्यार ऐसे ही देते रहें। मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग का कमेंट आता है। तो इसके लिए फ्रेंड्स सॉरी, क्योंकि आजकल आप लोग के कमेंट शो नहीं हो रहे हैं, वो यूट्यूब के कुछ अपडेट की वजह से ऐसा हो रहा है। आप आप लोग ज़रूर कमेंट करें, क्योंकि दो तीन दिन से मेरे वीडियो पे कोई आप लोग का कमेंट नहीं आ रहा है, एक दो आ रहा है बस और कोई कमेंट नहीं आ रहा है। तो चलिए फ्रेंड्स इसको बनाते हैं। तो इसको बनाने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करके और बेल आइकन जो आता है उसको भी क्लिक कर लें, ताकि मेरे आने वाली सारी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो देखिए फ्रेंड्स, ये design बहुत ही खूबसूरत लग रही है, आप लोग को दिख रहा होगा, ये देखिए। तो इसको तो अभी तक मैंने जितना भी बताया था आप लोगों को, हमेशा टू कलर में बताया था। ये design मैं आप लोग को बहुत बार शेयर कर चुकी हूँ, बट यहाँ पे आज मैं आप लोग को ये मल्टी कलर में बनाना बताऊंगी, क्योंकि अगर हम इसमें अदर कलर यूज करते हैं तो आप लोग को ये नहीं पता होता कि हमने आगे से लगाना है या पीछे से। तो चलिए यहाँ पे देखिए, रेड वाइट सॉरी ब्लैक और वाइट का मैंने इतना बनाया है। ऊपर मैंने यहाँ पे ब्लैक और येलो कर दिया है, उसके बाद मैं रेड वाइट लगाऊंगी। तो चलिए एक बार और आप लोग को बता देती हूँ। इस design को चलिए हम बनाते हैं। ब्लैक कलर अब लगाएंगे, येलो से हम बुने हैं तो ब्लैक कलर लास्ट में हमारा स्टार्टिंग में ऐसे होगा। अब देखिए तीन हम बुन लेते हैं, एक उतार लेंगे, फिर देखिए हम तीन ब्लैक से बुनेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हम ऐसे बुन के देखिए ये राउंड सॉरी ये सिलाई हमने ऐसे कंप्लीट करनी है। देखिए तीन हम ब्लैक से बुनेंगे और एक येलो वाला हम स्लिप कर लेते हैं। ये देखिए, फिर एक हम स्लिप कर लेंगे।
एक, दो, तीन। एक यहाँ से हम, सॉरी यहाँ पे हमारा, देखिए फ्रेंड्स हम पूरी रो कंप्लीट करके पीछे की साइड आ गए हैं। अब पीछे की साइड से आपने क्या करना है, जो फंदे हमने बुने हैं उनको सीधा सीधा हम बुनेंगे, उनको अपने साइड करके जो हमने उतारा है उसको हम उतार लेंगे। फिर देखिए तीन फंदे हमने बुन दिए हैं, एक हम ऐसे उतार लेंगे। फिर यहाँ पे हम तीनों फंदे बुनेंगे। यहाँ पे फ्रेंड्स मैंने अस्सी फंदे लिए हैं। ये ब्लाउज़ का मैं आप लोगों को design बता रही हूँ। कल शाम तक या मॉर्निंग तक इसका फर्स्ट पार्ट अपलोड हो जाएगा, तो आप लोग ज़रूर देखिएगा। आजकल फ्रेंड्स थोड़ा बिज़ी चल रही हूँ, इसलिए मैं ब्लाउज़ के डिज़ाइंस नहीं डाल पा रही हूँ। एक दिन दो दिन में एक ही design पड़ पा रही हैं, तो इसके लिए सॉरी, लेकिन मैं कोशिश करूँगी कि कल शाम तक इसका फर्स्ट पार्ट ज़रूर मैं अपलोड कर दूँ। तो इसके पहले मैंने देखिए फ्रेंड्स, इसीलिए मैं आप लोग को design बताती हूँ, क्योंकि अगर आप लोग को design पता रहेगा तो फर्स्ट पार्ट बनाने में आप लोग को इजी होगा, इसलिए मैं पहले ही आप लोगों को design बता देती हूँ। और अगर आप ये design बना लेंगे, जैसे भी थोड़े बहुत ऊन बच जाते हैं तो इसमें आप design डालिए, बहुत ही खूबसूरत ये लुक आएगा, देखिएगा आप लोग बनने के बाद। और बहुत अच्छी एकदम सिंपल सी ब्लाउज होगा। इसको सारे बिगनर्स भी बना सकती हैं, जिनको उल्टे सीधे की नीटिंग करने आती हैं वो लोग भी ईज़िली इसको बना सकती हैं। तो जैसे अब मैंने यहाँ पे तीन तीन लाइन की ये डिज़ाइंस रखी है। आपके पास थोड़े थोड़े ऊल है, मतलब छोटे छोटे टुकड़े होते हैं जो जैसे हमारे दो तीन राउंड में बस होते हैं, तो आप एक एक लाइन की डिज़ाइंस डालें, वो भी बहुत ही अच्छी लगेगी। जैसे लगेगा कि मोती मोती सी ये design बन के आती है। तो जैसे भी आपके पास ऊल हो आप वैसे ही यूज करें। अगर ज़्यादा ऊल है तो आप तीन तीन चार चार लाइन का यूज़ कीजिए। अगर कम थोड़े थोड़े टुकड़े बच जाते हैं तो मैं बहुत सारी छोटे छोटे ऊल के यूज़ बताती हूँ कि हम सॉक्स भी बना सकते हैं, woolen blause बना सकते हैं और कार्डिगन भी बना सकते हैं। मैंने ढेर सारी सॉक्स की डिज़ाइंस डाली है, तो आप लोग ज़रूर वॉच करें फ्रेंड्स। और जहाँ ना समझ में आए तो कमेंट करें, मैं ज़रूर कोशिश करती हूँ कि आप लोग को दोबारा बताऊँ। अब देखिए फ्रेंड्स, ऐसी ही हमारी ये design बनकर आई है। तो देखिए कितनी खूबसूरत ये design बनकर आई हुई है। तो इसके ऊपर मैं रेड वाइट का करूँगी, फिर उसके बाद ब्लैक और पिंक कलर का, जैसे जैसे मेरे पास ऊल होते रहेंगे रहेंगे वैसे वैसे। बस आपने एक चीज़ का केयर करना है कि कलर कॉम्बिनेशन अच्छा होना चाहिए। ये नहीं कि आपने अभी मैं वाइट के साथ येलो लगा देती तो उतना अच्छा ये कलर नहीं आता। तो इसलिए आप लोग कलर कॉम्बिनेशन का ज़रूर ध्यान दें, जो कलर अच्छा लगे वही कलर यूज़ करें। तो देखिए कितनी खूबसूरत लग रही है। तो आप लोग अस्सी फंदे से बनाइए। ये बत्तीस नंबर का मेज़रमेंट है। एक चीज़ और मैं यहाँ पे, ये बत्तीस नंबर का है। चौंतीस नंबर का अगर आप बना रहे हैं तो अस्सी फंदे आप बॉर्डर में डालिए, पाँच ऊपर बढ़ा लें या दस बढ़ाएँ, नब्बे बढ़ा, नब्बे टोटल कर लें, उसके बाद बुने। ये मेरा बत्तीस नंबर के लिए है। तो मैंने यहाँ पे सीधे बस अस्सी फंदे रखे हैं, कहीं बढ़ाया नहीं है और ये ऊपर तक जाएगा। तो फ्रेंड्स आप लोग वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching.